Hindu धार्मिक ग्रंथों के अनुसार दीपावली की रात को यदि कुछ खास उपाय किए जाए तो धन का आगमन शुरू होना हो जाता है। धन प्राप्ति के लिए दिवाली का दिन सबसे शुभ बताया गया है। इस दिन यदि चांदी का ठोस हाथी लाकर उसको अपनी तिजोरी या फिर अलमारी में रखा जाए तो धन का अभाव खत्म हो जाता है। ज्योतिष शास्त्र में ऐसे बहुत से उपाय बताए गए हैं जिनकी अधिक जानकारी हरिद्वार के ज्योतिषी पंडित श्रीधर शास्त्री ने बताई है। सुनिए क्या कहते हैं हरिद्वार के ज्योतिषी।
दीपावली के पर्व में अनेकों उपाय धन के आगमन के होते हैं। मां लक्ष्मी कृपा जिन उपायों के द्वारा होती है, उसमें से एक जो हाथी है, जो एक चौदह रत्नों में भी जो समुद्र से निकला था, जिसको ऐरावत कहते हैं, हाथी है। मां लक्ष्मी पूजा के दिन यदि हम चांदी का एक हाथी बनवाते हैं, ठोस ठोस चांदी के रूप में, और उसको मां लक्ष्मी के मंदिर में अपने गृह जो घर में देवालय हमारा, उसमें स्थापित करके उनकी पूजा अर्चना करते हैं, तो उससे धन धान्य की वृद्धि होती है। जिनका संबंध गणेश जी से भी है, जो रिद्धि सिद्धि को देने वाले हैं, तो उसको स्थापित करने से मां लक्ष्मी की कृपा हमारे घर में संपूर्ण वर्ष बनी रहती है। इसके अतिरिक्त जो अशोक का एक वृक्ष होता है, जो बहुत ही आरोग्यता और धन धान्य की कृपा जिससे बनी रहती है, अशोक के वृक्ष की जो जड़ है उसको गंगा जल में भली भांति शुद्ध करके धो करके अपने घर में लाएं और मां लक्ष्मी के पूजन के दिन सभी देवताओं की पूजा अर्चना करने के पश्चात जब हम उसको स्थापित करते हैं और भगवान जी का एक परमपिता परमेश्वर का ध्यान करके उस जड़ को वहां रखते हैं, तो उससे मां लक्ष्मी एवं आरोग्यता में वृद्धि होती है। तो इसीलिए उसको भी एक लाल वस्त्र में बांध करके अपने देवालय में रखें, और जिससे कि संपूर्ण वर्ष हमारे घर में धन धान्य की वृद्धि हो और मां लक्ष्मी की कृपा बनी रहे। शुक्रवार के दिन जो मां लक्ष्मी का दिन भी होता है, और जो दीपावली के अवसर पर एक जो कोडी होती है, कोडी जिसमें बीच में एक लकीर भी होती है, प्राचीन काल में जो है उसको एक धन का रूप भी मानते थे, उससे भी लेन देन भी होता था, सबसे छोटी मुद्रा मानी जाती थी। तो उस कोडी को एक लाल वस्त्र में बांध करके हम अपने मंदिर में, घर के देवालय में दीपावली महालक्ष्मी पूजन के दिन रात्रि के समय, प्रदोष के समय उस कोडी को लाल वस्त्र में बांध करके पूजा अर्चना करें सभी देवी देवताओं की। तत्पश्चात उसको हम अपने धन वाले स्थान पर था जहाँ पर हम पैसा रखते हैं, अपना हमारा कोष है स्थान रखने का, उसमें संपूर्ण वर्ष उसी में रखी रहने दें और जिससे कि संपूर्ण वर्ष मां लक्ष्मी की कृपा हमारे परिवार पर बनी रहे। दीपावली से पूर्व धनतेरस के दिन जैसा कि झाड़ू को खरीदते हैं और उसका घर में आगमन बहुत ही श्रेष्ठ माना जाता है, अर्थात लक्ष्मी जी का निवास माना जाता है। एक झाड़ू भी लक्ष्मी का ही रूप है, तो घर में सभी झाड़ू खरीद कर एवं अन्य सामान भी लाते हैं। तो इसके अतिरिक्त एक जो विशेष बात यह है, झाड़ू को किसी भी व्यक्ति को जो इच्छुक है, अर्थात जो एक समझो गरीब व्यक्ति है, उसको यदि हम दान करते हैं तो उससे भी हमारे घर में महालक्ष्मी की कृपा बनी रहती है और संपूर्ण वर्ष हमारे घर में धन का आगमन होता रहता है। और दिवाली के दिन ही ये हम दान करें और उस दान का महत्व दीपावली के दिन ही होता है। और तत्पश्चात अपने घर में विधि विधान से सायंकाल को सभी मां लक्ष्मी एवं गणेश जी की पूजा के साथ साथ सभी देवताओं की पूजा विधि विधान से करें।